हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Naukri Aspirant में। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम आपके लिए SSC GD Constable की ब्रह्मास्त्र सीरीज लेकर आए हुए हैं। इस सीरीज में हम आपके साथ जीके के 2500 प्लस क्वेश्चन की तैयारी करेंगे। आज हम आपके साथ तीन शिफ्ट के प्रीवियस पेपर क्वेश्चन सोल्व करेंगे। तो चलिए पहले देखते हैं शिफ्ट फर्स्ट के एमसीक्यू। दोस्तों, जो हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। पीडीएफ और नोट्स के लिए आप हमारी वेबसाइट www.naukriaspirant.com पर जाकर विजिट कर सकते हैं। आप हमारे सोशल प्लेटफॉर्म के साथ भी जुड़ सकते हैं जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो जल्दी से फटाफट वीडियो को शेयर कर दो और लाइक का बटन दबा दो। फिर हम अपने आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, थाईलैंड के बैंकॉक में आयोजित BWF world tour finals 2022 किस महिला खिलाड़ी ने जीता? तो बताइए, बताइए किसने जीता? हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, अकाने यामागुची ने जीता। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, ओजोन परत निम्न में से किस मंडल में स्थित है? तो बताइए, कमेंट कीजिए, चारों ऑप्शन में से किस में स्थित है? तापमंडल, मध्यमंडल, समताप मंडल, क्षोभ मंडल। जल्दी से कमेंट करो, बताइए। वेरी गुड, तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, समताप मंडल यानी स्ट्रेटोस्फीयर में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, चित्तौड़गढ़ के किले के अंदर विजय की प्रतीक विजय स्तंभ का निर्माण किसने कराया? बताइए। राणा उदय सिंह, राणा कुंभा, महाराणा प्रताप, राणा सांगा। बताइए किसने करवाया? वेरी गुड, तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, राणा कुंभा ने करवाया था। मेवाड़ के राजा हैं ये और उन्होंने चौदह सौ अट्ठानवे सॉरी चौदह सौ अड़तालीस में इस किले का निर्माण कराया। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, भारत के सुप्रसिद्ध संगीतज्ञ उस्ताद बिस्मिल्लाह खां को 2001 में किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो बताइए कौन सा पुरस्कार दिया गया था उनको 2001 में?
जल्दी से फटाफट कमेंट करो। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। और भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? तो उसका जवाब भी क्या होगा? भारत रत्न। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, किस मुगल सम्राट ने सुलह ए कुल के विचार पर जोर दिया? बताइए किस मुगल सम्राट ने दिया? बाबर, शाहजहां, अकबर, हुमायूं। कमेंट करके बताओ। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, अकबर। सुलह ए कुल का मतलब होता है सभी के साथ शांति से रहना, यानी सभी के साथ शांति स्थापित करना। और इसकी शुरुआत यानी इस विचार पर जोर किसने दिया था? तो अकबर ने दिया था। आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से किस राज्य में स्थायी वनों द्वारा आच्छादित क्षेत्रफल सर्वाधिक अधिक क्षेत्रफल सर्वाधिक है? तो बताइए किस राज्य में वन क्षेत्रफल सबसे ज्यादा है? जल्दी से कमेंट करो। Uttarakhand, Madhya Pradesh, Jammu and Kashmir, Andhra Pradesh. Very good, जल्दी से बताओ। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा वन क्षेत्रफल है, यह पहले नंबर पर। और दूसरे पे पूछे तो अरुणाचल प्रदेश में, फिर छत्तीसगढ़। और सबसे कम पूछे तो किस में आ जाएगा? सबसे कम आ जाएगा हरियाणा में सबसे कम वन क्षेत्रफल वन क्षेत्रफल है। आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2022 के फाइनल में मैन ऑफ द मैच का पुरस्कार किसने जीता? बताइए किसने जीता? जल्दी से कमेंट करो फटाफट। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन थ्री, राज अंगद बावा ने जीता। आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, तेरा ताली किसके कमर जनजाति का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो बताइए किसका है? तो हमारा सही जवाब क्या होगा? Option B, sorry Rajasthan. Rajasthan के अंदर कमर पर तालियां बांधकर यह डांस किया जाता है। आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, भारत के किस खिलाड़ी ने अप्रैल 2022 में कोपेनहेगन में पुरुषों की 200 मीटर बटरफ्लाई तैराकी स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है? तो बताइए किस खिलाड़ी ने जीता है? जल्दी से कमेंट करो।
तो हमारा सही जवाब होगा ऑप्शन बी, साजन प्रकाश ने जीता है। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, अड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का पुरस्कार किस फिल्म ने जीता? तो बताइए किस फिल्म ने जीता? टॉयलेट एक प्रेम कथा, तुलसीदास जूनियर, बाहुबली टू, मॉम। बताइए हमारा आंसर क्या होगा, फटाफट कमेंट करो। तो हमारा सही जवाब है कौन सा होगा? ऑप्शन बी, तुलसीदास जूनियर ने। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारी website W W dot Naukri aspirant dot com पर जाकर विजिट कर सकते हैं। यह हमारी वेबसाइट का लोगो है। यहाँ से आप upcoming exam, for example C G L, G D, H TET, C TET, anyone कोई भी एग्ज़ाम हो उसकी तैयारी यहाँ से आप कर सकते हैं। यहाँ पर आपको हर सब्जेक्ट के एम सी क्यू और क्विज मिल जाएंगे, जिसको करने से आपकी तैयारी और ज़्यादा बेहतर होगी। यहाँ से आप स्टेट वाइज एग्जाम की तैयारी भी कर सकते हैं। चलिए हमारा अगला प्रश्न है, कौन सा प्रकाश के प्रकीर्णन का उदाहरण नहीं है? नहीं है बताना है, कौन सा नहीं है। जल्दी से कमेंट करो चारों में से। वेरी गुड, तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, आकाश का नीला रंग इसका उदाहरण नहीं है। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत कब से हुई? बताइए कब से हुई स्वच्छ भारत अभियान? जल्दी से कमेंट करो। वेरी गुड, जल्दी बताओ। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत हुई। आगे बढ़ते हैं, किसमें चार कक्षीय हृदय पाया जाता है? तो बताइए किसमें पाया जाता है? मेंढक, मगरमच्छ, मछली, गिरगिट। जल्दी से कमेंट करो। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, मगरमच्छ के अंदर चार कक्षीय हृदय पाया जाता है। मगरमच्छ एक उभयचर है, उभयचर के अंदर तीन कक्षीय है, यानी तीन कक्षीय हृदय पाया जाता है, लेकिन मगरमच्छ स्तनधारी में काउंट होता है तो इसमें चार हृदय कक्षीय हृदय पाए जाते हैं, इसलिए इसको स्तनधारी बोलेंगे। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, जब अम्ल जल के साथ अभिक्रिया करता है तो क्या उत्पन्न होती है? बताइए जल्दी से बताओ कमेंट करके, क्या उत्पन्न होती है?
तो हमारा सही जवाब होगा ऑप्शन फोर, हाइड्रोनियम आयन उत्पन्न होता है। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, कौन सा भारत का एक प्रमुख लोह अयस्क निर्यात बंदरगाह है? तो कौन सा है बताइए, जल्दी से कमेंट करो चारों में से। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, विशाखापट्टनम। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, रोलेट एक भारत में कब लागू किया गया? जल्दी से कमेंट करो कब लागू किया गया। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, 1919 में। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, किस गवर्नर जनरल ने सती प्रथा को खत्म किया था? तो बताइए किस गवर्नर जनरल ने किया था? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, लॉर्ड बेंटिंक ने सती प्रथा को खत्म किया था। अगर पूछे किस, वैसे पूछे तो किसने किया, तो हमारा आंसर होगा राजा राम मोहन राय ने। और यहाँ पर जनरल की बात की है ना, जनरल की, तो लॉर्ड बेंटिंक ने राजा राम मोहन राय की मदद की थी। तो और सती प्रथा का अंत कब हुआ ये पूछे तो 1829 में सती प्रथा का अंत हुआ था। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम किसके अंतर्गत आता है? मनरेगा के अंतर्गत आता है। और कौन से साल में लागू हुआ ये बताना हमें, बताइए। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, 2005 में लागू हुआ। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है कि किसको अचल संपत्ति के रूप में वर्गीकृत नहीं किया जा सकता? बताइए किसको नहीं किया जा सकता, कमेंट करके बताओ। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, कच्चा माल को अचल संपत्ति के रूप में वर्गीकृत नहीं किया जा सकता। आगे बढ़ते हैं, नोबेल पुरस्कार निम्न में से किस क्षेत्र में नहीं दिया जाता है? तो बताइए किस क्षेत्र में नहीं दिया जाता है? जीव विज्ञान, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, साहित्य। चारों में से किस में नहीं दिया जाता बताइए कमेंट करके। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, जीन जीव विज्ञान में नहीं दिया जाता। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, भारत में जीडीपी का लगभग कितने प्रतिशत भाग शिक्षा पर व्यय किया जाता है? कमेंट करके बताओ, करो कमेंट, बताइए।
कौन सा होगा? तीन प्रतिशत, छः प्रतिशत, आठ प्रतिशत, एक प्रतिशत, बताइए। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, लगभग तीन प्रतिशत। आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, कौन सा अधिकार 1978 से एक मौलिक अधिकार नहीं है? तो बताइए चारों में से कौन सा अधिकार नहीं है? कमेंट करो और बताओ। बताइए हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन थ्री, संपत्ति का अधिकार। संपत्ति का अधिकार 1978 में, यानी चौवालीसवें संशोधन में था पहले, इसमें इसमें हटा दिया गया इसको, और अब ये किसके अंतर्गत आता है? तो अनुच्छेद 300 ए के इसमें शामिल कर दिया गया है। अब संपत्ति का अधिकार अनुच्छेद 300 ए में आता है। आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, खालिस्तान के प्रधानमंत्रित्व काल में राष्ट्रीय स्तर पर भारत की पहली गठबंधन सरकार का गठन किस किया गया था? तो बताइए किसने किया था? जल्दी से कमेंट करो। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, मोरारजी देसाई ने किया था। आगे बढ़ते हैं। कौन सी रबी की फसल नहीं है? बताइए चारों में से। रबी की फसल सर्दियों में उगने वाली फसल है, तो चारों में से कौन सी नहीं है? हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, मक्का रबी की फसल नहीं है। आगे बढ़ते हैं। कौन सा एक नगर निगम का कार्य नहीं है? तो बताइए चारों में से कौन सा नहीं है? बिजली और जल आपूर्ति, कानून और व्यवस्था, सफाई और स्वास्थ्य, सार्वजनिक कार्य। तो कौन सा नगर निगम नहीं कर सकती? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, कानून और व्यवस्था नगर निगम के अंडर में नहीं आता है। दोस्तों, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को भी क्लिक कर दो और लाइक का बटन भी दबा दो। फिर हम अपने सेकंड शिफ्ट के एमसीक्यू स्टार्ट करते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है, अंडे को सिरके के विलयन में 20-24 घंटे तक रखने पर क्या होगा? यानी अंडे को अगर सिरके में डुबो दिया जाए तो क्या होगा, बताइए। जल्दी से कमेंट कीजिए और बताइए क्या होगा। वेरी गुड। तो क्या होगा? अंडे का आवरण टूट जाएगा या घुल जाएगा? क्या होगा बताइए, कमेंट करो। अंडे का आवरण घुल जाएगा उसके अंदर। आगे बढ़ते हैं। चाय का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है बताइए? सबसे ज्यादा चाय कहाँ पर होती है बताओ?
हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, चीन। चाइना में होती है सबसे ज़्यादा चाय, फिर उसके बाद किस में होती है? भारत में, फिर होती है ब्रा केनिया में। अगर ये पूछे सबसे ज़्यादा निर्यात कौन करता है तो वो भी चीन करता है। भारत में चाय होती है लेकिन निर्यात नहीं कर पाता, क्योंकि हम तो खुद ही पी जाते हैं सारी चाय। चाय को तो इंडिया का नेशनल ड्रिंक घोषित कर देना चाहिए, मुझे लगता है। बताइए कौन कौन चाय पीता है, कमेंट करके बताओ। आगे बढ़ते हैं, अनुच्छेद 21 ए किससे संबंधित है बताइए। अनुच्छेद 21 ए में क्या है, जल्दी से बताओ कमेंट करके। हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, छः से चौदह वर्ष की आयु के सभी बच्चे को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा के अधिकार से संबंधित है अनुच्छेद 21 ए में। और कौन सा संशोधन है ये पूछे तो छियासीवां संशोधन 2002 के अंतर्गत आता है। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, विश्व युवा शतरंज चैंपियनशिप 2022 में अंडर 16 वर्ग का खिताब किसने जीत लिया है? बताइए किसने जीत लिया है, कमेंट करो और बताओ। हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, प्रणव आनंद ने जीत लिया है। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, एनएसएसओ का पूर्ण स्वरूप क्या है? जल्दी से बताओ। हमारा सही जवाब है option B, national sample survey संगठन। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, राजस्थान के जयपुर क्षेत्र में कौन सा किला अपने कलात्मक हिंदू शैली के तत्वों के लिए जाना जाता है और यह विश्व धरोहर स्थल भी है? तो बताइए कौन सा है? ग्वालियर का किला, अंबर का किला, चित्तौड़गढ़ का या मेहरानगढ़ का? कौन सा किला है बताइए, कमेंट करो। तो हमारा सही जवाब होगा ऑप्शन बी, अंबर का किला है। और अंबर का किला हो इसको बोलते हैं आमेर का किला। और इसकी स्थापना किसने की थी? राजा मानसिंह ने सोलहवीं शताब्दी में इसको बनवाया था। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, जल संचयन का मुख्य उद्देश्य क्या है? बताइए मुख्य उद्देश्य क्या है चारों में से, कमेंट करो और हमें बताओ। भूतल पर जल का संरक्षण, मृदा अपरदन को रोकना, भूगर्भ में जल का पुनर्संचयन और बांध बनाना। बताइए क्या है? तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन थ्री, भूगर्भ के जल का पुनर्संचयन। आगे बढ़ते हैं, दशहरा के समय दुर्गा पूजा के अवसर पर पश्चिम बंगाल में किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? बताइए कौन सा नृत्य होता है जो पश्चिम बंगाल में किया जाता है? फटाफट कमेंट करो और बताओ हमें। तेरा ताली, कोलाटम, किकली, धुनाची। बताइए कौन सा नृत्य किया जाता है? बताइए फटाफट कमेंट करके। हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, धुनाची नृत्य किया जाता है। आगे बढ़ते हैं। 22 दिसंबर को किस रूप में मनाया जाता है? बताइए 22 दिसंबर को किस रूप में मनाया जाता है? कमेंट करो और बताओ। हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, राष्ट्रीय गणित दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्या है इस दिन? इस दिन भारतीय गणितज्ञ श्री राम श्रीनिवास रामानुज श्रीनिवास रामानुजन की जयंती को सम्मान देने के लिए मनाया जाता है। यानी कि इस दिन उनका जन्मदिन है और उनका जन्मदिन राष्ट्रीय गणित दिवस के रूप में 22 दिसंबर को मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं। भारत के संविधान में आरंभ के समय कितने अनुच्छेद थे? बताइए, जल्दी से कमेंट करो और बताओ। हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, तीन सौ पिचानवे। आगे बढ़ते हैं। डेंगू के समय रक्तस्राव की खालिस्तान संख्या में कमी के कारण होता है, तो किसकी कमी के कारण होता है? जल्दी से कमेंट करो। हमारा सही जवाब है option four, option four platelets की संख्या में कमी के कारण होता है डेंगू बुखार। आगे बढ़ते हैं। पालक में प्राकृतिक उत्पाद के रूप में खालिस्तान एसिड का असामान्य रूप से उच्च प्रतिशत होता है, तो बताइए कौन सा एसिड होता है? जल्दी से बताओ कमेंट करके। साइट्रिक अम्ल, दुग्धाम्ल, टार्टरिक अम्ल, ऑक्जेलिक अम्ल। कमेंट करो और बताओ कौन सा अम्ल होता है। हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, ऑक्जेलिक अम्ल। ऑक्जेलिक अम्ल जो भी हरी पत्तेदार सब्जी होती है उसमें पाया जाता है। आगे बढ़ते हैं। दुनिया की पहली भूमिगत रेलवे प्रणाली खालिस्तान में शुरू की गई थी, तो बताइए कहाँ से शुरू की गई थी पहली भूमिगत ट्रेन? जल्दी से कमेंट करो। हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, लंदन में। कब? अठारह सौ तिरसठ में शुरू की गई थी। आगे बढ़ते हैं। कौन सी एक खरीफ की फसल नहीं है? बताइए कौन सी नहीं है? बाजरा, मक्का, जौ, ज्वार। बताइए कौन सी नहीं है? हमारा सही जवाब क्या होगा? खरीफ यानी गर्मियों में उगने वाली फसल, तो चारों में से कौन सी है जो नहीं है खरीफ की फसल? आगे बढ़ते हैं।
हमारा अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध महाकाव्य पद्मावत किसने लिखा? कमेंट करके बताओ किसने लिखा था पद्मावत। हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, मलिक मोहम्मद जायसी ने लिखा था। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? तो बताइए कब हुआ था द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, कमेंट करके बताओ। हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, दिसंबर 1931 में द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ था। अगर प्रथम पूछे तो प्रथम कब हुआ था? तो प्रथम हुआ था नवंबर 1930 में। और तृतीय पूछे तो वो कब हुआ था? दिसंबर 1932 में पूछे। अगर ये पूछे ऐसा कौन सा व्यक्ति है जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, तो उसका आंसर हमारा क्या होगा, कमेंट करके बताओ, जिसमें तीनों में भाग लिया था। हमारा सही जवाब है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, मयूर नृत्य या पीकॉक डांस किस राज्य के ब्रज क्षेत्र से संबंध रखता है? बताइए। ब्रज आ गया तो बताइए ये कहाँ पर है? हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, उत्तर प्रदेश राज्य से संबंधित रखता है। हम आगे बढ़ते हैं अब। International hockey federation, international hockey federation ने किसे सर्वश्रेष्ठ पुरुष गोलकीपर चुना है? किसको चुना है? कमेंट करके जल्दी से फटाफट बताओ, आपके पास ऑप्शन दिए गए हैं, जल्दी से कमेंट करो किसको दिया गया है। हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, पी आर श्रीजेश को बनाया गया है, गोलकीपर चुना है। आगे बढ़ते हैं, भूमि से घिरा हुआ भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह निम्न में से कौन सा है जो भूमि से घिरा हुआ है? तूतीकोरिन, कांदला, मारमुगाओ, विशाखापट्टनम। बताओ कौन सा है? हमारा सही जवाब होगा ऑप्शन फोर, विशाखापट्टनम। आगे बढ़ते हैं, राज्यसभा का अध्यक्ष कौन होता है? बताइए कमेंट करके। प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति, नेता प्रतिपक्ष या राष्ट्रपति, चारों में से बताइए कौन सा होता है। हमारा सही जवाब क्या होगा? राज्यसभा का अध्यक्ष होता है ऑप्शन बी, उपराष्ट्रपति। अगर ऐसे आ जाए राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है, तो उसका जवाब भी आ जाएगा उपराष्ट्रपति होता है। आगे बढ़ते हैं, कौन सी आहार श्रृंखला सही है? यानी कि कौन सी आहार श्रृंखला चारों में से सही है? पहली है घास को खरगोश खाएगा, खरगोश को सांप, सांप को शेर, ये सही है बताना आपको। दूसरी है घास को चूहा, चूहे को सांप, सांप को बाज। तीसरी है घास को खरगोश, खरगोश को सांप, सांप को बाज और बाज को शेर। चौथी है घास, सांप और सांप को कौन खाएगा? शेर। तो बताइए चारों में से कौन सा ठीक है? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, यानी घास को चूहा खाएगा, चूहे को सांप और सांप को बाज। ये वाली एकदम ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा किसने बनवाया? बताइए कमेंट करके किसने बताया बनवाया फटाफट। हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन थ्री, अकबर ने बनवाया था। आगे बढ़ते हैं, जनवरी 2022 में भारत का पहला क्रिप्टो करेंसी इंडेक्स IC fifteen किसने लॉन्च किया? कमेंट करके बताओ किसने लॉन्च किया था, जल्दी बताओ। वेरी गुड, हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, क्रिप्टो वायर ने लॉन्च किया। आगे बढ़ते हैं, भारत की सबसे लंबी उन्नत एलिवेटेड रोड कहाँ स्थित है? बताइए कहाँ पर स्थित है सबसे लंबी? लखनऊ, गाजियाबाद, वाराणसी, आगरा। जल्दी से कमेंट करो और हमें बताओ कहाँ पर स्थित है। हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, गाजियाबाद में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, भारत में बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि कितनी थी? जल्दी से बताओ कमेंट करके कितनी थी? 2012 से 17, 2013 से 18, 2010 से 15, 2011 से 16। बताइए कितनी थी बारहवीं पंचवर्षीय योजना? तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन ए, 2012 से 2017 तक थी। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले शिफ्ट के एमसीक्यू की तरफ। तो हमारा पहला प्रश्न है, लाल मिट्टी के लाल रंग का होने का कारण क्या है? यानी लाल मिट्टी किस वजह से लाल रंग की होती है? बताइए, कमेंट करके बताओ, फटाफट बताओ, कमेंट करो। हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, क्रिस्टलीय और मेटामॉर्फिक चट्टानों में लोहे की व्याप्ति के कारण मिट्टी का रंग लाल होता है। आगे बढ़ते हैं, लोकसभा की पहली महिला स्पीकर कौन थी? कमेंट करके बताओ कौन थी? लीला सेठ, इंदिरा गांधी, सरोजिनी नायडू, मीरा कुमार। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन फोर, मीरा कुमार। आगे बढ़ते हैं, भारत की प्रस्तावना में शब्द खालिस्तान द्वारा यह परिकल्पित है कि कानून से समक्ष सभी समान है। तो बताइए क्या है उसमें प्रस्तावना में क्या? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, समता है। आगे बढ़ते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? कमेंट करके बताओ संयुक्त राज्य अमेरिका का। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? Option A, baseball. आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, गोइटर किसकी बीमारी है? कमेंट करके बताओ। गोइटर अधिवृक्क ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, जिगर, अग्नाशय। बताइए हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी, थायराइड ग्रंथि यानी घेंघा से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, सौर सेल किस प्रकार का कार्य करता है? बताइए सौर सेल कैसे कार्य करता है या किस प्रकार कार्य करता है? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, यह सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, जोहान गुटेनबर्ग द्वारा पहली मुद्रित पुस्तक कौन सी थी? जल्दी से कमेंट करके बताओ कौन सी थी। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, बाइबल। आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, खालिस्तान का अस्तर छोटी अंगुली की तरह बहिर्गत भाग से ढका है जिसे विल्ली कहा जाता है। तो बताइए कौन कहाँ पर होती है विल्ली, कहाँ पाई जाती है? कमेंट करके बताओ। तो हमारा सही जवाब क्या है? ऑप्शन ए, छोटी आंत में पाई जाती है। आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान के निम्न में से किस संशोधन द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का दर्जा दिया गया है? तो किस संशोधन के द्वारा दिया गया है? कमेंट करके बताओ, जल्दी से कमेंट करो और बताओ। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन थ्री, उनसठवें संशोधन के अधिनियम के द्वारा दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, Harry Potter and Deathly Hallows पुस्तक के लेखक कौन है? कमेंट करके बताओ कौन है। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन थ्री, जे के रोलिंग। आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से क्या धारक की एक्टिविटी में कमी का प्रतिनिधित्व करता है? तो क्या करता है हमें कमेंट करके बताओ।
जल्दी से कमेंट करो और बताओ। हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, डिबेंचर का निवारण। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, वियतनाम में रहने वाले फ्रांसीसी नागरिकों को क्या कहा जाता था? वियतनाम में जो फ्रांसीसी रहते थे उनको क्या कहा जाता था? कमेंट करके बताना है हमें। हमारा सही जवाब क्या है? ऑप्शन थ्री, कोलोन कहा जाता था। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से सिखों का कौन सा धार्मिक स्थल भारत में नहीं है? कमेंट करके बताओ कौन सा स्थल भारत में नहीं है। हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन थ्री, ननकाना साहिब भारत में स्थित नहीं है, यह पाकिस्तान के अंदर स्थित है। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, जाकिर हुसैन निम्न में से कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? बताइए कौन सा बताते हैं। हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन ए, तबला। आगे बढ़ते हैं, कुओं और नलकूपों के बाद भारत में सिंचाई का सबसे बड़ा साधन निम्न में से कौन सा है? बताइए, कुओं और नलकूप नलकूपों के बाद। कमेंट करो और बताओ। तो हमारा सही जवाब होगा ऑप्शन थ्री, नहरें। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा प्राधिकरण ऋण के औपचारिक स्रोतों के कामकाज की निगरानी करता है? बताइए कौन बैंक, कौन सा बैंक करता है? तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन थ्री, भारतीय रिजर्व बैंक करता है। आगे बढ़ते हैं, वायु की अपर्याप्त मात्रा में जीवाश्म ईंधनों के दहन के फलस्वरूप कौन सी गैस निर्मित होती है? बताइए कौन सी गैस होती है, कमेंट करके बताओ। तो हमारा सही जवाब होगा ऑप्शन फोर, कार्बन मोनोऑक्साइड, यानी सीओ से इसको डिनोट करते हैं। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, 1930 में प्रथम राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कहाँ हुआ? बताइए जो पहले राष्ट्रमंडल खेल हुए थे उनका आयोजन कहाँ पर हुआ था? तो हमारा सही जवाब होगा, बताइए, कनाडा, रूस, Bharat, Germany. Option A, Canada हमारा एकदम सही जवाब है। 1930 में कनाडा के हैमिल्टन शहर में प्रथम राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन हुआ था। 2022 में जो राष्ट्रमंडल खेल हुए थे उन वो कब आयोजन हुआ था उनका? जुलाई 2022 में हुआ था। और सबसे पहले नंबर पर कौन है ये पूछे तो आएगा ऑस्ट्रेलिया। और भारत कौन से नंबर पे था? तो चौथे नंबर पर था, इकसठ पदक जीते थे कुल। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सा पर्वतीय दर्रा भारत, चीन और म्यांमार के बीच त्रियक संधि का निर्माण करता है? बताइए कौन सा दर्रा करता है?
वेरी गुड, कमेंट करके बताओ। हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, दिफू दर्रा। आगे बढ़ते हैं। धाप एक लोक नृत्य है जो खालिस्तान कंधा जनजाति द्वारा किया जाता है। बताइए कौन सी जनजाति द्वारा किया जाता है? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, ओडिशा जनजाति के द्वारा। आगे बढ़ते हैं। महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन कब शुरू किया जो देशव्यापी पैमाने पर आयोजित भारत का जन आंदोलन था? बताइए असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ? तो हमारा सही जवाब क्या होगा? अगस्त 1920, ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं। जठर अम्ल खालिस्तान द्वारा पेट में स्रावित होते हैं। तो बताइए कहाँ पर पेट में स्रावित होते हैं, तो किसके द्वारा स्रावित होते हैं? कमेंट करके बताओ। हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, गैस्ट्रिन स्रावी कोशिकाओं के द्वारा स्रावित होते हैं। आगे बढ़ते हैं। कौन सा देश जी फोर राष्ट्रों में से एक है? बताइए कौन सा देश है? अमेरिका, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया, चीन। जल्दी से कमेंट करो। हमारा सही जवाब है option B, Brazil. G four में ब्राजील, भारत, इंडिया यानी जापान और जर्मनी, चार देश शामिल हैं जी फोर में, भारत, ब्राजील, जर्मनी और जापान। आगे बढ़ते हैं। किस भारतीय महिला अधिकार कार्यकर्ता को चेंज मेकर पुरस्कार 2022 दिया गया? बताइए किसको दिया गया? जल्दी से कमेंट करो। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, सृष्टि बख्शी को दिया गया। आगे बढ़ते हैं। किस भारतीय महिला अधिकार कार्यकर्ता, ये तो हो गया हमारा, भारतीय परमाणु कार्यक्रम के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? बताइए किसको जाना जाता है? जल्दी से कमेंट करो। हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, होमी भाभा को जाना जाता है। दोस्तों आज की आपको वीडियो हमारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। साथ ही साथ आज का आपका स्कोर कितना हुआ है वो भी आप हमारे साथ शेयर करना। वीडियो को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कर देना ताकि आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thanks for everyone, bye bye, take care.